पुलिस को जो बायान दिया गया है उसमें सचाई नजर नहीं आ रही है केलाश के अनुसार एक लड़की जो की भायू महराज के कारेलाय में काम करती थी और जिसका अभी तक पुलिस को कोई पता नहीं चल सका है उस अनाम लड़की दुआरा विनायक के शहपर भायू महराज को ब्लेक मेल करके चालीस करोड रुपे नगत बंबई में चार बी एच के का फ्लेक एक बड़ी राशी की कार और कार्पोरेट में नोकरी की मांग की जा रही थी यह बयान भायू महराज के ड्राइवर केलाश दुआरा पुलिस को दिया गया है सचाई इसके विपरीत है सचाई यह है कि भायू महराज के कार्याल में काम करने वाली लड़की की इतनी हैसियत ही नहीं हो सकती कि वह भायू महराज से 40 करोड रुपे की मांग करे चोटी मुटी राशी तो ठीक है और जिस तरह से केलाश दुआरा यह बयान दिया गया है उस बयान के आधार पर आज तक पुलिस उस लड़की का पता क्यों नहीं लगा सकी है और कार्याला का कोई भी विक्ति उस लड़की का नाम क्यों नहीं बता सका है और आखिर वो लड़की ऐसी कहां गायब हो गई क्या उसे जमीन निगल गई या फिर वो आस्मान में जाकर गायब हो गई सवाल इस बात का है कि वो लड़की सामने क्यों नहीं आ रही है क्योंकि यहां संभाव नहीं लगता कि करेलाय में काम करने वाली लड़की की हैसे इतनी अधिक हो जाए कि वह इतनी बड़ी राशी की भहियो महराज से मांग करें और उस राशी के करण भहियो महराज को आत्मत्या करने जैसा कठोर निर्णाय लेना पड़े इस बात की कहीं से भी नहीं हो पा रही है देखने वाली बात यह है कि यह रहस्यमय लड़की आखिर पुलिस की गरप्त में क्यों नहीं आ रही है